Good morning students, welcome in class. आप आज हम अपनी क्लास की शुरुआत एक बहुत ही अच्छी स्टोरी से करेंगे। आपको अपनी स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रही होगी, क्या आप मुझे बता सकते हैं ये इमेज किसकी है? आप में से कोई इसे जानता है? अगर आप नहीं जानते तो ये फेमस पर्सनैलिटी है कैरोली टैकस। कुछ लोग इसे करोली टैकस भी बोलते हैं। ये जो कैरोली टैकस थे ना, ये जो हंगरी कंट्री है, आपने हंगरी कंट्री का नाम सुना होगा, वहाँ की आर्मी में सोल्जर थे। लेकिन ये इसलिए वहाँ फेमस थे क्योंकि ये जो शूट करते थे ना, पिस्टन शूटिंग में ये बहुत बेस्ट परफॉर्मेंस देते थे। इन्होंने नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर कई कॉम्पिटिशन्स जीते थे और ये पूरी कंट्री मानती थी कि इन फ्यूचर हमारे देश के लिए ओलंपिक जो गोल्ड होता है ना, प्राइज़ होता है, वो यही लेकर आएंगे। और ये भी ऐसे ही मानते थे, जिसके लिए कंटिन्यू मेहनत करते थे, प्रैक्टिस करते रहते थे, करते रहते थे। लेकिन और बाद में इन्होंने 1948 और उन्नीस सौ बावन यानी 1948 एंड 1952 में ओलंपिक प्राइज़ भी जीता। लेकिन ये फेमस इसलिए नहीं हुए क्योंकि इन्होंने दो बार ओलंपिक प्राइज़ जीता, ये फेमस किसी और वजह से हुए। इसके बिहाइंड एक स्टोरी है, आपको पता है क्या? जब ये, ये बात स्टार्ट होती है 1938 से, जब 1938 में आर्मी की ट्रेनिंग चल रही थी और ट्रेनिंग के टाइम में ये आर्मी मैन थे तो इनकी भी ट्रेनिंग हो रही होगी। उस टाइम इनके हाथ में ब्लास्ट हो गया था, जो माइन वगैरह आपने सुने होंगे ना, वो ब्लास्ट हो गए, जिससे उनका जो राइट हैंड था वो अलग हो गया। अब आप सोचिए, एक इंसान जिसने ओलंपिक जीतने के लिए इतनी मेहनत की, उसी उसके पास वही हाथ नहीं रहा, तो अब वो क्या करेगा? उसके पास दो रास्ते रह जाते हैं, या तो वो कहीं चला जाए चुपचाप अपनी ज़िंदगी निकाले और रोता रहे, दूसरा वो है कि जो उसके पास है उसके साथ वो आगे प्रैक्टिस करे। तो इन्होंने दूसरा रास्ता ही चुना। इन्होंने क्या किया, अपने राइट हैंड के लिए दुख ना मनाकर इनके पास जो लेफ़्ट हैंड था उससे प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दिया। अब आप जानते हैं कि आर्मी में तो जब एक हैंड नहीं है तो ऑब्वियसली ऑब्वियसली नहीं रखेंगे। तो 1938 से 1939 तक इन्होंने अपने घर जाके चुपचाप अपनी प्रैक्टिस कंटिन्यू रखी। और जब 1939 में क्या हुआ कि ओलंप नेशनल चैंपियनशिप हुई शूटिंग की, तो जहाँ हो रही थी ये वहाँ पहुँचे। उसके बाद जो सब लोग थे तो वो सब देखकर इन्हें खुश हो गए कि ये पर्सनैलिटी होती है कि सब कुछ इतना कुछ होने के बाद भी ये हमें प्रोत्साहित करने के लिए आ गए। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। जब उन्होंने वो लोग आए, इनसे गले मिले और कहा thank you यहाँ आने के लिए, आप हमें उत्साहित करने के लिए आए, तो इन्होंने बोला मैं तुम्हें उत्साहित करने नहीं आया हूँ, मैं तुमसे प्रतियोगिता करने आई हूँ, मैं भी एक प्रतियोगी हूँ। और इन्होंने अपने लेफ्ट हैंड के साथ वो प्रतियोगिता नेशनल चैंपियनशिप जीत ली। उसके बाद क्या हुआ कि आगे 1940 में जो वर्ल्ड वॉर हुआ उसके कारण ओलंपिक्स नहीं हुए, तो इनका नेक्स्ट टारगेट क्या था 1944 वर्ल्ड वॉर के कारण दोबारा से ओलंपिक्स गेम्स फिर से नहीं हुए, तो इनका नेक्स्ट टारगेट क्या हो गया 1948, और उसमें फिर इन्होंने पहला प्राइज़ जीता और 1952 में दूसरा प्राइज़। तो इनकी कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जो कैरोली टेकस थे ना, वो ये बोलते थे life not about how hard of a hit you can give. ये नहीं है कि हम एक बार कितना अच्छा करते हैं, लाइफ ये होती है कि हम बार बार कितना अच्छा करते हैं और कंटिन्यू अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहते हैं। इसीलिए भले ही अभी बहुत लॉकडाउन, कोरोना ये सब चल रहा है, इसके साथ ही हमें अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है। अब आप मुझे आंसर दीजिए कुछ क्वेश्चंस के। Can we divide matter on the physical and chemical basis? Matter को हम फिजिकल और केमिकल बेसिस पर डिवाइड कर सकते हैं या नहीं? आपने बताइए, आप ट्रू है या फॉल्स? इसका आंसर क्या होता है? ट्रू। अब आपने देखा होगा कि जो मैटर होता है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक तो फिजिकल और एक केमिकल। आगे on the basis, on the physical basis how many types of matter are there? Physical basis पर ये कितने टाइप्स के मैटर होते हैं? अब तो आप बहुत इजी क्वेश्चन है आपके लिए ये तो। इसमें आप देख सकते हैं कि कितने टाइप्स के होते हैं, solid, liquid, gas. Three types of matter होते हैं प्रेजेंट, जो क्या होते हैं हमारे solid, liquid and gas. Can be change on states of matter in other state? क्या हम एक स्टेट को सेकंड स्टेट में चेंज कर सकते हैं? तो इसका आंसर है हाँ, हम मैटर की एक स्टेट को दूसरी स्टेट में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि जो वाटर होता है, हम वाटर को किसमें चेंज कर देते हैं? वाटर वेपर में। आइस को हम किसमें चेंज कर देते हैं? वाटर में। तो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में चेंज हो रहा है। अब आपको दो ग्लास दिखाई दे रहे हैं जिनमें क्या है, एक में आइस है, एक में वाटर। अब क्या होता है जब हम वो आइस को रूम टेम्परेचर पर खुला छोड़ दें, अब ये तो आप जानते हैं जब आइसक्रीम जो आती है उसको हम छोड़ देते हैं तो क्या लिक्विड में बदल जाती है वो हमारी, तो ये किसमें चेंज हो जाती है, लिक्विड में। अब the conversion of ice into water is which type of change in matter. जो कन्वर्सेशन होता है, कन सॉरी कन्वर्जन होता है आइस का वाटर में, वो किस टाइप का चेंज होता है आप बता सकते हैं? ये दो टाइप्स के चेंज होते हैं, आज हम उनको डिस्कस करेंगे, physical change and chemical change. Matter के कितने टाइप्स के चेंज होते हैं? टू टाइप्स के। अब हम एक एक्टिविटी देखेंगे। आपको एक पेपर दिखाई दे रहा होगा, ये पेपर है, ये हमारा अभी किस शेप में है, रेक्टेंगल। लेकिन जब हम इसको ऐसे फोल्ड कर देते हैं तो ये हमारा क्या बनके, ये छोटा रेक्टेंगल उससे और ये उससे भी छोटा रेक्टेंगल हमारा बनके तैयार हो जाता है। तो ये आप क्या देख रहे हैं, ये कागज़ में क्या आ रहा है, ये फिजिकल केवल इसकी किसमें चेंज हो रहा है, शेप और साइज में चेंज हो रहा है ना। आपको समझ, पहले हमारा बड़ा पेपर था। और दूसरी चीज़ इस चेंज को हम क्या कर सकते हैं, जब हम इसकी फोल्डिंग्स ऐसे खोल देंगे तो ये वापस से जैसा पेपर था पहले वाला वैसा ही पेपर बनके तैयार हो जाएगा। तो ये हमारे क्या हो, जब शेप एंड साइज में परिवर्तन होता है तो ये हमारे क्या होते हैं, फिजिकल चेंज होते हैं। लेकिन अगर इसी पेपर को अभी हम ये मैच बॉक्स लेंगे, इससे इसमें इस पेपर को हम क्या करें, यहीं पे अभी ये देखो आपको दिखाई दे रहा होगा, हम इस पेपर को क्या कर रहे हैं, बर्न कर रहे हैं। तो बर्न होने के बाद ये पेपर में क्या हो रहा है, ये देखो हमें एस प्राप्त हो रही है, जो उसको हम हिंदी में राख भी बोलते हैं, ये मिल रही है ना। ये देखिए, ये जो हमें ये एस प्राप्त हुई, क्या हम इससे वापस से पेपर बना सकते हैं? नहीं। तो जो चीज़ रिवर्स वापस बनाई नहीं जा सकती वो हमारी क्या कहलाती है, केमिकल चेंज। दूसरी चीज़ ये हमारा क्या था, पेपर था, और इससे एक नया प्रोडक्ट हमें क्या मिल गया, ये एस मिल गई, पेपर एस मिल गई ना। तो ये हमारा क्या होता है, एक नया प्रोडक्ट होता है।
आप सभी ने एक्टिविटी देखी, अब हम एक शॉर्ट स्टोरी से देखेंगे कि ये फिजिकल और केमिकल चेंजेस क्या होते हैं। अब आप देख रहे होंगे ये बैकग्राउंड क्या है, केमिस्ट्री लैब का है, जहाँ पे दो फ्रेंड किम एंड सैम खड़े हुए हैं। जो किम होती है वो एक गर्ल है और सैम एक बॉय है। सैम जब, किम जब आती है तो वो सैम को देखती है कि वो कुछ सोच रहा है, तो वो पूछती है कि क्या हुआ, तो वो बोलता है I am so confuse, मतलब वो बहुत कंफ्यूज है कि आज मैम ने क्लास में क्या सिखाया। तो किम बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ, तो वो फिजिकल चेंज बताती है। Physical change are things that can be easily reverse, but the most important thing to keep in mind is that are not creating a new substance. जैसे कि पेपर हमने फोल्ड किया, वापस से पेपर बन गया था। तो ये जो फिजिकल चेंज क्या होते हैं, ये रिवर्स हो जाते हैं ईजिली और इनमें कोई भी न्यू सब्सटेंस नहीं बनता। तो सैम को ये बात समझ तो आ जाती है, लेकिन वो बोलता है किम से कि किम क्या तुम मुझे कोई एग्जांपल दोगी इसका? तो किम बोलती है हाँ क्यों नहीं। तो वो बोलती है कि जो हम आइस क्यूब्स बनाते मेल्ट करते हैं किससे, जब आइस क्यूब है उनको हम रूम में छोड़ देंगे तो वे क्या मेल्ट हो जाएंगे, तो ये कौन सा चेंज है, फिजिकल चेंज। लेकिन जब हम उन्हें दोबारा से फ्रीज कर देंगे तो हम फिर से क्या मिल जाएंगे हमें, आइस क्यूब। तो सैम को ये चीज़ अच्छे से समझ आ जाती है। फिर वो बोलता है लेकिन केमिकल चेंजेस क्या होते हैं, तब किम एक्सप्लेन करती है कि केमिकल चेंज में न्यू सब्सटेंस बनता है और ये जो रिएक्शन होती है केमिकल रिएक्शन के टाइम से हम केमिकल चेंजेस देख सकते हैं। तो ये तो इसे समझ आ जाता है, लेकिन वो इसका भी क्या मांगता है, एक एग्जाम्पल मांगता है। तब किम उसे एक्सप्लेन करती है कि जब हम दीपावली में जो क्रैकर्स आते हैं उनको हम क्या एक बार जब यूज़ कर लेते हैं, क्या उसके बाद दोबारा से हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं? नहीं ना। तो ये हमारा क्या होता है, एग्जाम्पल होता है केमिकल चेंजेस का। उसके बाद दोनों को अच्छे से समझ आ जाता है और सैम किम को thank you बोलता है। अब आप मुझे बताइए, आपको समझ आया इतना? मैटर अंडरगोज, अब हम देखेंगे केमिकल और फिजिकल चेंज क्या होते हैं। जो मैटर होते हैं ना वो टू टाइप्स से डिवाइड होते हैं। एक तो फिजिकल मैटर में जो चेंजेस आते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक तो फिजिकल होते हैं, एक कैसे होते हैं, केमिकल होते हैं। अब जो फिजिकल चेंज होते हैं जैसे कि मेल्टिंग ऑफ आइस, हमने देखा अभी, स्लाइसिंग ऑफ ब्रेड, ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट भले ही देते हैं लेकिन वो रहते क्या हैं, bread. Painting of ball, ball पे पेंट करना भी क्या फिजिकल अपीयरेंस को भी हम चेंज कर रहे हैं ना, बॉल तो चेंज नहीं कर रहे हैं ना, बॉल तो वही है।
तो फिजिकल चेंज क्या होते हैं? ये size, shape, density of in physical properties जो होती हैं उनको चेंज करते हैं, तो ये क्या करते, ये होते हैं फिजिकल चेंज। दूसरी क्वालिटी होती है फिजिकल चेंज रिवर्सेबल होते हैं ईजिली। जैसे कि हमने आइस ली, आइस से हमने क्या बनाया? वाटर, और वाटर से हम फिर से क्या बना देंगे? आइस बना देंगे। एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कि मेल्टिंग ऑफ आइस क्या है, एक एग्जाम्पल है किसका? फिजिकल चेंज का। बॉइलिंग ऑफ वाटर किसका एग्जाम्पल है? फिजिकल चेंज का। ड्राइंग क्लोथ्स, ये भी क्या है? फिजिकल चेंज होता है। कटिंग द फ्रूट्स, ये क्या है? फिजिकल चेंज। आगे पेपर, जैसे कि पेपर है, पेपर को हमने तीन स्लाइसेस में डिवाइड कर दिया, तो ये भी हमारा क्या है? एक फिजिकल चेंज ही होता है। बलून, उसको भी हम जब हवा उसमें डालते जाते हैं डालते जाते हैं तो वो फूल जाता है, लेकिन जब हवा निकल जाती है वापस से वो जैसा होता है वैसा हो जाता है। तो ये भी क्या है हमारा physical change. A change that produce a new substance is chemical change. अब हम देख रहे हैं केमिकल चेंज क्या होता है। तो केमिकल चेंज में जब न्यू सब्सटेंस, जैसे कि हमने जो पेपर था हमारा हमारे पास, उसको हमने क्या कर दिया? बर्न कर दिया, तो वो क्या हमारे मिल गया? एस मिल गई। तो क्या हम उस एस से दोबारा से पेपर बना पाए? नहीं ना। तो ये हमारा क्या हो गया? Chemical change. In chemical change matter undergoes change its composition and structure. Structure भी बदलता है और कंपोजिशन जो होता है उसका वो भी बदल जाता है। New substance are form that have different properties and composition from material. अब जो कागज़ की प्रॉपर्टी थी हमारे पेज की, क्या वो प्रॉपर्टी एस की होंगी? नहीं ना। तो प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो जाती हैं, अपीयरेंस भी चेंज हो जाती है, सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। चेंजेस आर इरिवर्सिबल. अगर हम चाहें कि दोबारा से हम उसको पेपर बना लें उस एस से, तो वो हम नहीं बना सकते। तो ये चेंजेस कैसे होते हैं? इरिवर्सिबल। जैसे कि आपने ये कील देखी है, लोहे की नॉर्मल जो कील होती हैं उनमें क्या हो जाती है? जंग लग जाती है, और जंग लगने के साथ साथ वो ख़त्म हो जाती हैं धीरे धीरे। तो ये जंग लगना भी ये क्या होता है? केमिकल चेंज होता है। ये तब होता है जब केमिकल एक रिएक्शन होती है इनके साथ, कि जब हम इनको हवा में, नमी में खुला छोड़ देते हैं कीलों को ऐसे ही, तो फिर इनमें क्या हो जाती है? जंग लग जाती है। रस्टिंग, बर्निंग ऑफ पेपर, पेपर को जैसे हमने बर्न किया तो हमें क्या मिला? एस मिली। तो ये हमारा क्या था? ये केमिकल चेंज था। क्या हम वापस से पेपर प्राप्त कर पाए? नहीं ना। तो ये हमारा क्या है? Chemical change. Ripening of fruits, जैसे मैंगो कितने पसंद है कैरीज, लेकिन कैरीज से जब हमने एक बार मैंगो हो गया, केमिकल चेंजेस उसमें हो गए, तो ये वापस से हम कैरी बना सकते हैं मैंगो से? नहीं। कर्डिंग में दही तो बहुत पसंद होता है सबको, दही लस्सी, लेकिन अगर एक बार दही की लस्सी बन गई तो वापस से आप दूध नहीं बना सकते उससे। तो ये भी क्या होता है? एक एग्जाम्पल होता है केमिकल चेंज का।
अब आप मुझे बताइए, how would you that, how would you that setting of curds is a chemical. आप कैसे कहेंगे कि जो कर्ड का बनना है वो केमिकल चेंज है? ये तो आप जानते ही हैं ना, अभी तो पढ़ा है हमने, curd can not be turn back to milk. Curd को हम वापस से क्या नहीं बना सकते, मिल्क नहीं बना सकते। तो ये हमारा कौन सा चेंज हो गया, chemical change. When a candle burns, both physical and chemical changes take place. Identi-, identify these changes. जब हम क्या करते हैं, बर्न करते हैं कैंडल को, तो फिजिकल और केमिकल दोनों चेंजेस होते हैं। तो आप इन्हें बताइए कौन कौन से होते हैं ये, कौन सा फिजिकल चेंज है, कौन सा केमिकल। फिजिकल चेंज क्या है, मेल्टिंग ऑफ वैक्स। जैसे कि वैक्स वहाँ से ऊपर से पिघलती है लेकिन नीचे साथ ही साथ वो क्या हो जाती है, जमती भी जाती है। तो मेल्टिंग ऑफ वैक्स क्या है, हमारा फिजिकल चेंज है। जबकि जो थ्रेड उसके अंदर बर्न हो रहा है वो हमारा क्या है, केमिकल। उससे हम वापस से थ्रेड क्रिएट नहीं कर पाएंगे। अब अभी तक हमने देखा change of matter from one form to another without changing its chemical composition, ये क्या होते हैं हमारे फिजिकल चेंज। और जिसमें केमिकल कंपोजिशन चेंज होगा, प्रॉपर्टीज डिफरेंट होंगी, वो हमारे क्या होंगे, केमिकल। जो फिजिकल चेंज होंगे वो रिवर्सिबल होते हैं और केमिकल चेंज इरिवर्सिबल होते हैं। Thank you class.